डिस्क्लेमर, ये anime हमारा नहीं है, हमने इसे सिर्फ एक्सप्लेन किया है। Naruto और कैप्टन यामाटो वापस से लीव विलेज जा रहे होते हैं हो होटारू को उसके विलेज में छोड़कर। और तभी Naruto कहता है कि नहीं, मैं नहीं जा सकता, क्योंकि होटारू के विलेज में सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहे थे, क्योंकि वो जिस नज़र से घूर रहे थे मुझे नहीं लगता है उनके इरादे ठीक है, इसलिए मैं होटारू के पास रिटर्न जा रहा हूँ। और ये बोलकर वो चले जाता है। तभी यहाँ पर उस जो विलेज रहता है उसके जो मेन प्रेसिडेंट या मुखिया बोले जावे तो वो जो रहते हैं मुखिया, वो उसे कहते हैं कि आ जाओ मैं तुम्हें लेके चलता हूँ। और फिर यहाँ पर वो होटारू को लेकर एक कमरे में आते हैं और वो कहते हैं कि तुम ये कमरे में चले जाओ और ये कमरे में तुम बिल्कुल सेफ रहोगे। होटारू उनकी बात सुनकर वो कमरे के अंदर चले जाती है और वो कहते हैं कि तुम इस कमरे में ही रहना। और तभी जैसी ही होटारू उस कमरे में आती है, वो जो रहते हैं उस मुखिया उस विलेज के, वो तभी अचानक से दरवाज़ा बंद कर देते हैं। और वो जैसे ही दरवाज़ा बंद कर देते हैं, यहाँ पर अंदर वो देखती है होटारू कि अंदर वही निंजा खड़े रहते हैं जो उसके पीछे उस स्क्रोल यानी उस जो खास जुत्सु है उसकी वजह से पड़े हैं। और तभी यहाँ पर होटारू दरवाज़ा ठोकती है और वो कहती है दरवाज़ा खोलो, पर यहाँ पर जो विलेज के मुखिया रहते हैं उस दरवाजे को बाहर से लॉक कर देते हैं। और तभी यहाँ पर वो हंस रहे होते हैं बाहर से। और यहाँ पर होटारू चिल्ला रही होती है कि खोलो, मुझे बचाओ प्लीज़, इन लोग मेरा जो यहाँ पर ये लोग जुत्सु चुराने आए हैं, यानी वो जुत्सु जो फॉरबिडन जुत्सु, ताकतवर जुत्सु है। तभी यहाँ पर वो निंजा कहता है कि चलो वो निंजा वो निंजा कहता है कि चलो वो जुत्सु मुझे दे दो, जो वो जुत्सु बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि वो जुत्सु सुची गुमो क्लैन का है, वो जुत्सु दे दो जल्दी। और ये कहकर वो होटारू की गर्दन पकड़ लेता है। तो यहाँ पर वो होटारू के बैग और बाकी सब चेक करते हैं और क्या होटारू के पास आखिर क्या है और स्क्रोल है और कहाँ पर है। और तभी उन लोगों को एक स्क्रोल मिलता है और वो होटारू से पूछते हैं कि क्या ये यही स्क्रोल है, मुझे मिल गया। और तभी होटारू कहती है मत प्लीज़ वो स्क्रोल मत खोलो, प्लीज़ वो जुत्सु को रहने दो। और तभी वो लोग स्क्रोल को खोल देते हैं और वो जैसे ही स्क्रोल को खोलते हैं एक बड़ा सा धमाका होता है और होटारू उस घर से बाहर निकलती है। होटारू उन लोगों को चकमा देती है क्योंकि वो स्क्रोल रहता ही नहीं है। होटारू उन लोगों को बुद्ध बनाती है और बुद्ध बनाते हुए वहाँ से भागती है। तभी यहाँ पर वो जो निंजा रहता है वो होटारू को सामने घेर लेता है और वो कहता है कि तुम यहाँ से कैसे जाओगी। होटारू अपने वाटर वाटर स्टाइल जुत्सु इस्तेमाल करती है पर उसका कोई फ़ायदा होता ही नहीं है। और वो लोग कहते हैं कि तुम लोग चाहे तुम चाहे कुछ भी कर लो, तुम यहाँ से नहीं बच पाओगी, इसलिए तुम यहाँ से नहीं भागो। और वो जुत्सु है, वो खास जुत्सु फ़ौरन हमारे हाथ के हवाले कर दो। और ये कह के वो होटारू को पकड़ लेते हैं। तो होटारू कहती है कि चाहे तुम लोग मुझे मार भी दो, मैं तुम्हें वो जुत्सु नहीं बताऊंगी कि आखिर वो जुत्सु कहाँ पर मैंने छुपाई हूँ, इसलिए मेरी जान भी चले जाए तो कुछ नहीं। और तभी यहाँ पर जो उटाकाटा रहता है वो उटाकाटा उटाकाटा यहाँ पर आकर छुप जाता है। और तभी यहाँ पर उटाकाटा उस जगह पर हमला करता है उन लोगों के ऊपर और वो सभी लोग उटाकाटा को देखकर चौंक जाते हैं। वो उटाकाटा को कहते हैं कि आखिर तुमने इतना पावरफुल बैरियर अटैक इस्तेमाल उससे बच कैसे गए? तो उटाकाटा कहता है ये तो मेरे बाएं हाथ का दाव था, वो बच्चे लोग का अटैक था, इसलिए मैं बड़े आसानी से बच गया था, ज़रा ताकतवर होता तो समझ में भी आता। और तभी यहाँ पर Naruto विलेज में आता है जहाँ पर वो विलेज के मुखिया से पूछता है कि आखिर आखिर होटारू कहाँ पर है? तो विलेज का मुखिया कहता है कि होटारू यहाँ पर ही थी, हमने उसे एक कमरे में रखा था और थोड़ी देर पहले उस कमरे में अचानक से एक धमाका हुआ और उस धमाके के बाद मुझे लगता है कि वो यही गुंडे लोग आ गए थे यहाँ पर जो उसके पीछे स्क्रोल के लिए पड़े थे। और Naruto कहता है तुम लोग कैसे लोगे, आखिर तुम लोग उन लोगों के पीछे गए नहीं होटारू को बचाने के लिए। और तभी यहाँ पर कुछ लोग वो जो धमाके से बचे लकड़े और बाकी सब रहते हैं वो सब जमा कर रहे होते हैं। तो Naruto पूछता है कि आखिर वो लोग कहाँ पर गए हैं? तो वो कहता है मेरे ख्याल से वो लोग वहाँ पर गए हैं। तो Naruto कहता है क्या तुम लोग को बराबर नहीं पता कि आखिर वो लोग भाग के कहाँ गए? तो Naruto कहता है मुझे पता। तो वो लोग कहते हैं कि हाँ हमें पता है। तो यहाँ पर कैप्टन यामाटो कहते हैं कि हमें ऐसी जगह बताओ कि वो लोग भाग के बिल्कुल कहाँ पर गए हैं। तो यहाँ पर विलेज का मुखिया अपने हाथ से बताता है कि वो लोग उस तरफ गए हैं और इसलिए Naruto और बाकी सब भी उस ल, उस तरफ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तभी यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो उटाकाटा रहता है वो होटारू की जान बचाने के लिए आ जाता है और उटाकाटा कहती होटारू कहती है कि मुझे पता था कि तुम आखिर यहाँ पर आ ही जाओगे। और तभी यहाँ पर वो जो निंजा रहते हैं वो अपने लिए वो जो अपना निंजा स्टार रहता है उस निंजा स्टार को निकालते हैं और यहाँ पर जो उटाकाटा रहता है वो भी अपना बबल्स निकालता है ताकि वो उन लोगों के ऊपर हमला कर सके। और वो जैसे ही उन लोगों के ऊपर अपने बबल्स से हमला करता है वो लोग अचानक से एक दलदल में गिर जाते हैं और उटाकाटा यहाँ पर होटारू को लेकर जाने के लिए तैयार हो जाता है क्योंकि वो उन लोगों के साथ एक साथ इन लोग इतने सारे लोग के साथ लड़ नहीं सकता, इसलिए वो वहाँ से जा रहा होता है। पर तभी वो चारों निंजा भी उसका पीछा कर रहे होते हैं और अचानक से अचानक से वो लोग निंजा जो रहते हैं वो अपना पेपर बॉम्ब का इस्तेमाल करते हैं और धमाका होना शुरू करते हैं। वो कहते हैं हमें उन लोगों को भागने जाने देना नहीं होगा, हमें उन लोगों को कैसे करके पकड़ना होगा। तभी यहाँ पर उन लोगों का बॉस आ जाता है, यानी ये जो चारों निंजा रहते हैं उनका बॉस आ जाता है और उनका बॉस कहता है कि बस अब बहुत हो गया, उन उसके पीछे और उसके स्क्रोल के पीछे जाना बंद कर दो, अब मुझे ये बुक पढ़ो। और तभी यहाँ पर वो उन लोगों के हाथ में एक बुक देता है जिस बुक बिंगो बुक के अंदर एक इंसान का नाम लिखा रहता है और वो कहते हैं तो अभी हमें इसके पकड़ना है। और वो कहते हैं कि इसके ऊपर सत्तर मिलियन जेनीज है और ये एक रोग निंजा है जो अपने विलेज से भाग चुका है और इसके ऊपर सत्तर मिलियन जेनीज है, तो हमें स्क्रोल की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें सबसे पहले पैसे को ध्यान देना है और हमें इसे पकड़ना है। तो ये बोलते हैं कि चलो ये भी आराम ये भी आराम से हो जाएगा। और यहाँ पर Naruto जा रहा होता है होटारू को ढूंढने के लिए कि आखिर होटारू किस हालत में होगी। और Naruto को लग रहा होता है कि विलेज वाले कुछ गड़बड़ है। कैप्टन यामाटो कहते हैं कि तुमने ठीक कहा Naruto, मुझे विलेज वाले लोगों के ऊपर कुछ गड़बड़ लगी क्योंकि वो एकदम एकदम ही अलग बिहेव कर रहे थे और हमारे बातों का वो सही सही जवाब नहीं दे रहे थे। तभी यहाँ पर कैप्टन यामाटो साई को कहते हैं और साई यहाँ पर अपने स्क्रोल को खोलकर बहुत सारे माउस बना देता है ताकि वो होटारू और उटाकाटा को ढूंढ सके। और तभी यहाँ पर जो होटारू रहती है वो अचानक से सो रही होती है और जैसी वो अपनी आंखें खोलती है वो देखती है कि वो उटाकाटा के साथ रहती है और वो कहीं और नहीं, वो उटाकाटा की बबल में बैठी रहती है। और वो देखकर वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। वो बोलती है कि यहाँ से सीनरी कितनी अच्छी दिख रही है और यहाँ पर वो देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और यहाँ पर वो नीचे देख रही होती है। मैं आप लोगों को पहले ही बता दूँ गाइस, ये फीलर एपिसोड्स है, फिर भी मैं आप लोगों के लिए डब कर रहा हूँ। और ये देखकर वो कहती है कि ये तो कितना अच्छा है। और तभी उटाकाटा कहता है उटारा कहता है कि यहाँ पर तुम ज़रा संभल के, अब हम लैंडिंग करने वाले हैं। और यहाँ पर उटाकाटा होटारू के साथ लैंडिंग करता है और यहाँ पर वो लोग लैंडिंग करते हैं और आगे बढ़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। और तभी यहाँ पर उटाकाटा और होटारू आगे बढ़ रहे होते हैं और तभी यहाँ पर जो होटारू रहती है वो उटाकाटा को कहती है कि तुम्हारा शुक्रिया सेंसे कि तुमने मेरी मदद करने के लिए आए। तो यहाँ पर उटाकाटा कहता है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि मुझे सेंसे मत बुलाओ। तो वो कहती है तुम मेरे सेंसे हो तो मैं तुम्हें सेंसे ही बुलाऊंगी और क्या बुलाऊँ। तो यहाँ पर वो कहता है कि तुम मुझे कुछ भी नहीं बुलाओ, तुम मुझे उटाकाटा बुलाओ सीधे से, मुझे सेंसे और बाकी सब इसी तरीके से कुछ नहीं बुलाओ, मुझे सेंसे पसंद नहीं। और तभी यहाँ पर जो उटाकाटा है उसे अपने पास का सीन याद आता है जहाँ पर उसके सेंसे यानी उटाकाटा के सेंसे उटाकाटा के ऊपर एक स्क्रो एक अचानक से एक एक पेपर लगाते हैं उटाकाटा के पेट पे और उसके पेट पे पेपर लगाने के बाद उटाकाटा के पेट पर हाथ डालते हैं और उसके पेट में हाथ घुसाते हैं। और तभी यहाँ पर उटाकाटा जो रहता है वो आगे बढ़ रहा होता है और वो कहता है कि मैं तुम्हारा सेंसे कभी नहीं हो सकता, मुझे सेंसे बनने में कोई शौक नहीं। और यहाँ पर जो होटारू रहती है वो यहाँ पर जो होटारू रहती है वो उटाकाटा को कहती है कि आखिर मैं क्यों नहीं कर सकती, आखिर मैं तुमसे सेंसे क्यों नहीं बोल सकती। और यहाँ पर वो कहती है मैं तुमसे मैं तुमसे कुछ नहीं छुपाती हूँ, देखो मैं तुमसे एक, एक चीज़ छुपाई थी। और ये कहकर वो अपने जो पहनी रहती है वो थोड़ा नीचे करती है और ये देखकर उटाकाटा कहता है हे तुम ये क्या कर रही हो, तुम अपने कपड़े क्यों उतार रही हो। और तभी वो कहती है कि मैं तुमसे कुछ नहीं छुपाऊंगी। और यहाँ पर वो अपने कपड़े उतारती है और ये देखकर जो उटाकाटा रहता है वो बहुत ज़्यादा चौंक जाता है। और तभी यहाँ पर कोई निंजा ये रहते हैं जो उटाकाटा के जो होटारू के ऊपर हमला करते हैं। और तभी यहाँ पर वो जो निंजा रहते हैं वो उटाकाटा जो होटारू रहती है उसको पकड़ लेते हैं और वो होटारू को पकड़ने के बाद कहते हैं कि तुम तुम यहाँ से हिलना नहीं वरना हम इसकी जान ले लेंगे। और वो होटारू को पकड़ के रखते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि ऐसे दिखने वाले और दो भी निंजा रहते हैं और दो निंजा जो रहते हैं वो उटाकाटा को भी पकड़ लेते हैं अपने वाटर टाइप जुत्सु की मदद से। और तभी यहाँ पर जो होटारू जो होटारू रहती है वो उटाकाटा को कहती है कि उटाकाटा तुम ठीक तो ना। और तभी यहाँ पर वो लोग उटाकाटा को अपनी थंडर स्टाइल की मदद से करंट भी और शॉक भी देते हैं। और तभी यहाँ पर Naruto जो हमारा निंजा रहता है वो उस जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर उटाकाटा और होटारू रहते हैं, क्योंकि वो भी साई के माउस की वजह से।